Hello everyone, welcome to SHIVAM COACHING CLASSES. आज हम पढ़ेंगे प्रश्नावली एक दशमलव तीन। प्रश्नावली एक दशमलव तीन में हमें सबसे पहला प्रश्न पूछा गया है, निम्नलिखित संख्याओं का वर्गमूल अभाज्य गुणनखंड द्वारा ज्ञात करिए। पहली संख्या है इसमें तीन सौ इकसठ। अभाज्य गुणनखंड से हमें इनका वर्गमूल ज्ञात करना है। तो हम लेते हैं सबसे पहली संख्या तीन सौ इकसठ। तीन सौ इकसठ को हम करते हैं अभाज्य गुणनखंड। देखिए इसके अंतिम में संख्या है एक, एक है, ये विषम संख्या है तो ये दो से तो भाग नहीं जाएगी, सम संख्याओं से ये भाग नहीं जाएगी, ये विषम संख्याओं से ही भाग जाएगी। तो हम देखते हैं ये तीन से भाग जाती है क्या। देखिए तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, उसके बाद फिर एक बच जाएगा, इसलिए तीन से भी भाग नहीं जाएगी। इसके बाद हम देखते हैं पाँच से भी नहीं जाएगी ये भाग, सात से जाती है क्या, सात पंचे पैंतीस और एक बचेगा तो सात से भी नहीं जाएगी। नौ से, नौ चौक छत्तीस, नौ से भी नहीं जाएगी, दस ग्यारह बारह तेरह से, तेरह दूनी छब्बीस, तेरह तीन उनचालीस, तेरह दूनी छब्बीस मतलब दस बचा एक सौ एक हो जाता है, तेरह से भी ये भाग नहीं जाएगी। इस संख्या को हम तेरह, सत्रह, उन्नीस सभी अंकों से भाग देकर देखते हैं। तो देखिए सत्रह तक तो ये भाग नहीं जाएगी, ये भाग जाएगी उन्नीस से। देखिए इसे हम भाग करके देखते हैं, तीन सौ इकसठ उन्नीस से, उन्नीस एकम उन्नीस, क्योंकि उन्नीस दूनी होता है अड़तीस, इसलिए हम उन्नीस एकम उन्नीस लेंगे। सोलह में से नौ गया सात, दो में से एक एक, सत्रह और ये एक आया। अब एक सौ इकहत्तर आया, एक सौ इकहत्तर हम उन्नीस से इसे नौ बार भाग देते हैं, नौ नियम इक्यासी के एक, नौ एकम नौ, दस सात सत्रह, एक सौ इकहत्तर, उन्नीस नाम होता है एक सौ इकहत्तर। तो ये उन्नीस से उन्नीस बार में ही भाग जाएगी, फिर उन्नीस एकम उन्नीस। तो यहाँ पर पेयर बना उन्नीस का। यहाँ पर इस संख्या का वर्गमूल क्या आएगा, वर्गमूल बराबर उन्नीस, क्योंकि उन्नीस के यहाँ पर एक जोड़ी बनी है इसलिए इसका वर्गमूल आएगा उन्नीस। तो तीन सौ इकसठ का वर्गमूल क्या आएगा, उन्नीस। ये हुआ अभाज्य गुणनखंड विधि से पहला प्रश्न। दूसरा प्रश्न देखिए, चार सौ, चार सौ को हम भाग देते हैं दो से, दो दूनी चार, शून्य शून्य, दो एकम दो, शून्य शून्य, दो पंचे दस, शून्य, दो दूनी चार, दो पंचे दस। अब ये जाएगी भाग पाँच से, पाँच पंचे पच्चीस और पाँच एकम पाँच। तो देखिए यहाँ पर दो, दो और पाँच, इतनी जोड़ियाँ बनी। तो यहाँ पर वर्गमूल क्या आएगा, वर्गमूल बराबर दो गुणा दो गुणा पाँच बराबर, हम यहाँ पर एक जोड़ी में से दो को एक बार लेंगे, इस एक जोड़ी में से एक बार लेंगे, फिर इस जोड़ी एक जोड़ी पाँच को एक बार लेंगे, दो दूनी चार, चार पंचे बीस, तो यहाँ पर वर्गमूल आएगा बीस। ठीक है, चार सौ का वर्गमूल होगा बीस। इस तरह से हम तीसरे प्रश्न में आते हैं। तीसरा प्रश्न है सात सौ चौरासी।
सात सौ चौरासी देखिए सम संख्या है अंत में तो हम दो से भाग देते हैं। दो तिया छः, एक और आठ, दो निया अट्ठारह, दो दूना चार, फिर से दो एकम दो, दो नियम अट्ठारह, दो छक्के बारह, दो नियम अट्ठारह, एक और छः बचा, दो अट्ठे सोलह, फिर से दो से दो चौके आठ, दो नियम अट्ठारह। अब ये दो से भाग नहीं जाएगी क्योंकि संख्या आ गई उनचास, उनचास भाग जाती है सात से, सात ही सात ही उनचास, और इसके बाद फिर सात एकम सात। तो यहाँ पर देखो जोड़ियाँ बनी इस तरह से। तो यहाँ वर्गमूल क्या होगा, वर्गमूल बराबर दो गुणा दो गुणा सात, दो दूनी चार, चार सत्ते अट्ठाईस। तो यहाँ पर सात सौ चौरासी वर्ग का वर्गमूल होगा अट्ठाईस। प्रश्न नंबर चार देखिए, एक हज़ार चौबीस, एक हज़ार चौबीस को हम भाग दे सकते हैं दो से, क्योंकि अंत में हमारे पास सम संख्या है। हमें इस अंत की संख्या को, इकाई की संख्या को पहले देखना चाहिए कि ये सम है या विषम। अगर सम है तो छोटी से छोटी संख्या सम संख्याओं से भाग चली जाएगी, और अगर विषम है तो वो सम संख्याओं से भाग नहीं जाएगी। दो पंचे दस, दो शून्य, सॉरी, दो पंचे दस के बाद दो एकम दो और दो दूना चार, फिर दो से दो दूना चार, दो पंचे दस, दो छक्के बारह, दो एकम दो, दो दूना चार, दो अट्ठे सोलह, दो छक्के बारह, दो चौके आठ, दो तिया छः, दो दूना चार, दो से फिर दो एकम दो, दो छक्के बारह, फिर से दो से दो अट्ठे सोलह, फिर से दो से दो चौक आठ, और फिर दो से दो दूना चार, फिर से दो एकम दो। तो यहाँ पर देखो दो की कितनी जोड़ियाँ बनी, तीन चार पाँच, दो की हमारे पास यहाँ पर पाँच जोड़ियाँ बनी हैं। तो यहाँ पर वर्गमूल होगा बराबर दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो। हम पाँच बार लिखेंगे दो को, क्योंकि पाँच बार हमारे पास दो की जोड़ियाँ बनी हैं। दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी दस, सॉरी दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह दूनी बत्तीस। यहाँ पर बत्तीस आएगा वर्गमूल। देखिए मैं यहाँ पर अभी गलत कर रही थी, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी शायद मैं दस या बारह कुछ बोली थी। तो इस तरह से गलतियाँ होती हैं, इसलिए हमें बहुत सावधानी से यहाँ पर गुणा करना चाहिए। दो का गुणा दो बार, फिर जो संख्या आई उसका गुणा दो बार, फिर जो संख्या आई उसका गुणा दो बार, फिर जो संख्या आई उसका गुणा दो बार। तो इस तरह से वर्गमूल हमारा यहाँ पर आएगा बत्तीस। अगला है पांचवा प्रश्न दो हज़ार तीन सौ चार। प्रश्न नंबर पाँच, दो हज़ार तीन सौ चार।
दो एकम दो, दो एकम दो, यहाँ पर से एक बचा तो दो पंचे दस, दो दूना चार, फिर से दो से दो पंचे दस, दो सत्ते चौदह, दो छक्के बारह, फिर से दो से दो दूना चार, एक बचा तो दो अट्ठे सोलह, एक बचा दो अट्ठे सोलह, फिर से दो से दो एकम दो, दो चौके आठ, दो चौके आठ, दो सत्ते चौदह, दो दूना चार, दो तिया छः, दो छक्का बारह, दो एकम दो, दो अट्ठे सोलह, दो नियम अट्ठारह और तीन तिया नौ, तीन एकम तीन। तो यहाँ पर जोड़ियाँ बनी एक, दो, तीन, चार, पाँच, दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो, एक, दो, तीन, चार, चार जोड़ियाँ बनी हमारी दो की और एक जोड़ी बनी तीन की। दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, सोलह तिया अड़तालीस। तो यहाँ पर वर्गमूल होगा अड़तालीस। दो हज़ार तीन सौ चार का वर्गमूल होगा अड़तालीस। प्रश्न नंबर छः, सात हज़ार छप्पन। दो तिया छः, दो पंचे दस, दो दूनी चार, दो अट्ठे सोलह, ये हुआ। इसके बाद हम इसको फिर से भाग देते हैं दो से। दो एकम दो, दो सत्ते चौदह, दो छक्के बारह, दो चौक आठ, दो अट्ठे सोलह, एक और छः, फिर दो अट्ठे सोलह, दो दूनी चार, दो चौके आठ, दो चौके आठ, दो एकम दो। अब ये दो से भाग नहीं जाएगा, अब ये भाग जाएगा तीन से, क्योंकि इन संख्याओं का योग देखिए चार चार आठ और एक नौ, नौ आ रहा है ना, मतलब ये तीन से ज़रूर भाग जाएगा। तीन एकम तीन, उसके बाद तीन एकम तीन के बाद एक यहाँ बचा तो ये हो गया चौदह, लेकिन तीन के पहाड़े में आता है बारह, चौदह नहीं आता। तीन चौक बारह, दो बचा, तीन सत्ते इक्कीस। तीन के पहाड़े में फिर से आता है तीन चौक बारह, दो और सात, तीन नियम सत्ताईस। अब ये भाग जाएगा सात से, सात ही सात ही उनचास और सात एकम सात। तो जोड़ियाँ बनी देखिए दो दो तीन और सात की, दो गुणा दो गुणा तीन गुणा सात बराबर सात तिया इक्कीस, इक्कीस दूनी बयालीस, बयालीस दूनी चौरासी। यहाँ पर वर्गमूल आएगा चौरासी। ठीक है, इस प्रश्नावली का हमारा दूसरा और अंतिम प्रश्न है, एक बालकों की टोली ने दो सौ छप्पन आम खरीदे और आपस में बांट लिए। यदि प्रत्येक को उतने ही आम मिले जितनी टोली में बालक थे, तब बालकों की संख्या बताइए। तो इसका कहने का मतलब है, अगर हमारे पास सोलह आम है तो हम पाँच, चार चार आम चार बच्चों को बांट सकते हैं। मतलब चार बच्चों ने सोलह आम को चार चार बांटा तो चार चार आठ, चार तीन बारह, चार चौक सोलह, सभी को बराबर आम मिले, जितने बालक हैं उतने ही। उसी तरह से दो सौ छप्पन को हम कैसे बांटें कि जितने बालक हैं उतने ही आम एक एक बालक को मिले। तो सीधे सीधे हमें इसका अभाज्य गुणनखंड करना होगा। तो देखिए दो सौ छप्पन।
को हम करते हैं अभाज्य गुणनखंड। दो एकम दो, दो दूनी चार, दो अट्ठे सोलह, फिर दो छक्के बारह, दो चौके आठ, दो तिया छः, दो दूनी चार, दो एकम दो, दो छक्के बारह, दो अट्ठे सोलह, दो चौके आठ, दो दूनी चार और दो एकम दो। तो यहाँ पर जोड़ी एक, दो, तीन और चार बनी, सभी दो की हैं। दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह। मतलब सोलह बालकों में सोलह सोलह आम को बांटा जाए, मतलब हर बच्चे को सोलह आम मिले तो सोलह बालकों में हम दो सौ छप्पन आम को बांट सकते हैं। ठीक है, ये आप उत्तर लिखेंगे कि आप सोलह बालकों में सोलह सोलह आम बांटेंगे तो आपको दो सौ छप्पन आम, आम को हम बराबर बराबर बांट सकते हैं। ठीक है, तो बच्चों इस वीडियो में बस इतने ही प्रश्न। आगे के प्रश्नों को हम देखते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and thank you.